गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो यूपी पीसीएस में आप देख रहे हैं कि जीएस में आठ सब्जेक्टों का अच्छा खासा रोल है। तो इसमें अगर मैं हिस्ट्री की बात करूं, अगर मैं इसमें खास करके इतिहास की बात करूं, तो इतिहास बहुत ही लेंथी है। ये जो हिस्ट्री का चैप्टर है काफ़ी ब्रॉड है और आज का जो ये सेशन है और आज हम खास करके इसी हिस्ट्री पे ही बात करना चाह रहे हैं और इसी हिस्ट्री पे ही बात करना है कि किस प्रकार से एक रणनीति बनानी है, एक प्लानिंग बनानी है इस इतिहास के कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करने के लिए। पिछले एग्जामों में आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री से काफ़ी यूनिक चीज़ों को, काफ़ी मॉडर्न तरीके से चीज़ों को घुमा करके कॉन्सेप्ट को रखा गया है, जिसमें आप लोग चीज़ों को जानते हुए भी सही जवाब नहीं दे पाए हैं। तो हिस्ट्री सबसे बड़ी बात बहुत लेंथी है, बहुत लेंथी है हिस्ट्री, ज़ाया सी बात है। लेकिन उसको किस प्रकार से हम लोग सेलेक्टिव स्टडी करें कि इस पर अच्छे से प्लानिंग करके हम इस सिलेबस को बिल्कुल कंप्लीट कर पाएं। और यह ध्यान रखिएगा कि जो इसके सिलेबस को पॉइंट बाय पॉइंट चीज़ों को डिस्क्राइब करके चीज़ों को आपको बता दे या आप उसको जानते हो कि हाँ इसके बाद ये पढ़ना है, इसके बाद ये पढ़ना है, इसका ये सेक्शन है, तो ये मान के चलिए कि आपकी जो रीडिंग है वो बहुत सही ट्रैक पे जा रही है। तो सबसे पहली बात आज की क्लास में हम आपको यही कहना चाहते हैं कि हमको पढ़ना क्या है। भाई हिस्ट्री है तो हिस्ट्री में हमें कहाँ कहाँ वर्कआउट करना है, कहाँ कहाँ काम करना है, पढ़ना क्या है। तो चलिए आज हम लोग यही बात करते हैं खास करके हिस्ट्री के पार्ट को लेकर के। अगर मैं हिस्ट्री की बात करूं तो आप देख सकते हैं इस हिस्ट्री में खास करके हम यहां आपको इसके चार सेक्शन की बात करेंगे। इसमें हम आपसे चार सेक्शनों की बात करेंगे और उसमें पहला जो है वो है प्राचीन इतिहास। पहला क्या है? प्राचीन इतिहास। प्राचीन इतिहास। उसके बाद आपसे मैं बात करूं अगर तो मध्यकालीन इतिहास, मध्यकालीन, ठीक है। उसके बाद आप देख रहे हैं आधुनिक इतिहास, ठीक है, आधुनिक इतिहास। उसके बाद जो चौथा सेक्शन है हम इसमें पढ़ेंगे स्वतंत्रता के बाद का इतिहास, बाद का इतिहास।
कहने का तात्पर्य है कि प्राचीन इतिहास, ancient history, medieval history, modern history, after freedom, है ना, स्वतंत्रता के बाद आफ्टर फ्रीडम जितनी भी हिस्ट्री क्रिएट हुई है उन इतिहासों पर हम काम करेंगे। खास करके UPPCS की अगर हम बात करें तो हमें इस सेक्शन से और इस सेक्शन से अच्छे खासे प्रश्न देखने को मिलते हैं। इस सेक्शन और इस सेक्शन से चीजें ज्यादा उठ रही हैं और यहां से और यहां से कुछ बेसिक चीजों को ही पूछा जा रहा है। तो सबसे पहली बात आपको यह मैं कहना चाह रहा था कि इतिहास में आपने देखा प्राचीन इतिहास, मेडिवल हिस्ट्री, Modern History और आफ्टर फ्रीडम के बाद इतिहास की क्या क्राइटेरिया थी। तो इन चार इतिहास के खंडों पर हम आज यहां बात करेंगे। देखिए, हमने आपसे बताया कि इतिहास में, इतिहास में जैसा कि पहला जो था प्राचीन इतिहास है। पहला क्या है? प्राचीन इतिहास। पहला जो है Ancient History है। और इस Ancient History में मैं अगर आपसे बात करूं तो पढ़ना क्या-क्या है, तो सबसे पहले स्टोन एज, जिसे आप क्या कहते हो, पाषाण काल कहते हो। आप इसे पाषाण काल कहते हैं। तो आपने देखा क्या पढ़ना है, पाषाण काल पढ़ना है। उसके बाद आप देख सकते हैं इंडस कल्चर पढ़ना है, सिंधु सभ्यता, स्टोन एज, इंडस कल्चर। उसके बाद वैदिक सभ्यता, वैदिक सभ्यता। Ancient History में आपको स्टोन एज, इंडस कल्चर, वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता में उत्तर वैदिक, ऋग्वैदिक, ध्यान रखिएगा। अच्छा, उसके बाद वैदिक सभ्यता के बाद हम यहां पर खास करके धार्मिक आंदोलनों की भी बात कर लेंगे। धार्मिक आंदोलन की भी बेटा बात कर लेंगे। और धार्मिक आंदोलन में आपको पता होना चाहिए जैनिज्म, जैन धर्म और बौद्ध धर्म की बात करनी है, बौद्ध धर्म, ठीक है, जैन धर्म और बौद्ध धर्म की बात करनी है। उसके बाद धार्मिक आंदोलन के बाद हम आपको यहीं पर मौर्य युग की चर्चा करेंगे।
ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य, सम्राट अशोक, यहां से जो चीजें अपडेट होती हैं इन खंडों से भी हम मौर्य युग में चर्चा करेंगे। उसके बाद देखिए, मौर्य युग के बाद आपको मौर्योत्तर काल भी पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद यहां आपको गुप्त काल पढ़ना है। उसके बाद बेटा आपको यहां गुप्त काल पढ़ना है, गुप्त काल और गुप्तोत्तर काल, ये आप देख रहे हैं गुप्तोत्तर काल, ठीक है। उसके बाद यही आपको हर्षवर्धन, शुंगवंश, कण्ववंश, इन सब चीजों पर यहां पर हमें चर्चा करनी है। उसके बाद हम यहां से आगे बात करेंगे इतिहास के इतिहास के अगले कालखंडों की हम यहां आपसे बात करेंगे। इतिहास के अगले कालखंडों की हम यहां से बात करेंगे और वो है, आप देख रहे हैं दूसरा सेक्शन, और वो था मध्यकालीन इतिहास। मध्यकालीन इतिहास, मेडुअल हिस्ट्री। तो मेडुअल हिस्ट्री में क्या-क्या पढ़ना है उस पर भी देख लेते हैं। मेडुअल हिस्ट्री में खास करके हमें जो बेटा बात करनी है वो बात करनी है, आप देख सकते हैं सल्तनत युग, सल्तनत, सल्तनत काल और मुगल काल, मुगल काल, सल्तनत काल और मुगल काल, सल्तनत और मुगल काल की बात करनी है। ओके, उसके बाद देखिए अब सल्तनत और मुगल में जो बात करनी है तो सल्तनत में यही आपको दिल्ली सल्तनत की बात करनी है, ध्यान रखिएगा दिल्ली सल्तनत, ठीक है। और मुगल में आपको पता है मुगल सल्तनत, ठीक है, इसकी बात हो गई। उसके बाद आपको मेडुअल हिस्ट्री में आप देख रहे हैं कि आपको यही अगला सेक्शन जो है सल्तनत काल और मुगल काल के बाद हम इसी मेडुअल हिस्ट्री में आगे पढ़ेंगे विजयनगर, विजयनगर की साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य की बात करेंगे। और बेटा हम इसी में ही बात करेंगे बहमनी वंश, बहमनी वंश की बात करेंगे। समझते चलिएगा। बहमनी वंश विजयनगर हो गया। उसके बाद हम यहीं पर खास करके धार्मिक आंदोलन भी शुरू हो जाएंगे, धार्मिक आंदोलन शुरू हो जाएंगे, धार्मिक आंदोलन, तो खास करके जो धार्मिक आंदोलन हो रहा है, तो ये धार्मिक आंदोलन जो इस सेक्शन में हमें पढ़ना है, तो आर्य समाज, ब्रह्म समाज, है ना, जो तमाम तरह के ये रेवोल्यूशन शुरू हो रहे हैं, ये आंदोलन शुरू हो रहे हैं, तो इस पर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। धार्मिक आंदोलनों से चीजों को यहाँ पर हम स्पष्ट करेंगे। तो कहने का तात्पर्य है कि मेडिवल हिस्ट्री में आप देखोगे इसकी दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत में सिर्फ पांच वंशों को पढ़ना है। दिल्ली सल्तनत बेटा सिर्फ पांच वंशों को पढ़ना है, खास करके गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश। इन पांच वंशों को पढ़ना है। उसके बाद मुगल वंश है, मुगल डायनेस्टी है, तो मुगल में भी हम आपको बिल्कुल सीरियस से चीजों को पढ़ाते हुए चलेंगे। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। कहने का तात्पर्य है कि यहां इस सेक्शन से चीजें ज्यादा पूछी जाती हैं। अगर मुगल वंश उठेगा तो यहीं से चीजें ज्यादा अपडेट हो रही हैं। इनका न्याय प्रणाली, इनका आर्थिक जीवन, इनकी व्यवस्थाएं, तो यहां पर चीजों को हम लोग व्यवस्थित तरीके से डिस्क्राइब करेंगे। मध्यकालीन इतिहास में आप देख रहे हैं दिल्ली सल्तनत, मुगल सल्तनत, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना, बहमनी वंश, धार्मिक आंदोलन, और इन्हीं धार्मिक आंदोलनों के बाद हम सीधा यहीं से बात अपनी शुरुआत करेंगे, तीसरे कालखंड की बात करेंगे, और ये हम बात करना चाहते हैं आधुनिक इतिहास। इतिहास का ही अगला सेक्शन हम यहां लेकर के आएंगे, इतिहास का ही अगला सेक्शन हम यहां लेकर के आएंगे, और वो सेक्शन होगा तीसरा, Modern History. ध्यान दीजिएगा, सभी चीजों को टच करते हुए गुजरना है। यहां पर चीजों को एक डेप्थ लेवल में यूनिक तरीकों से डिस्क्राइब करते हुए चलना है। तो आधुनिक इतिहास में अगर मैं आपसे बात करूं तो आधुनिक इतिहास में देख लीजिएगा, हम यहां शुरुआत करेंगे विदेशियों का भारत में आगमन। भारत में आगमन।
विदेशियों का भारत में आगमन। क्या देखा आपने? विदेशियों का भारत में आगमन देखा आधुनिक इतिहास में। उसके बाद हम यहीं पर बात करेंगे कि फॉरेनर आए विदेशों से, है ना, जो भी आए, पुर्तगाली, डच, यवन, हूण, है ना, या आप यहां देख रहे हैं कि अंग्रेजी, फ्रांसीसी, डच, पुर्तगाली और जितने भी फॉरेनर आए हैं खास करके भारत में, तो उन्हीं विदेशी यात्रियों का हम यहां पर विदेशियों का भारत में आगमन जो आए हैं उसकी बात करेंगे। और यहीं पर फिर शुरुआत करेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी, 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। उसके बाद अंग्रेजों का भारतीय राजनीति में हस्तक्षेप, और बेटा इसी में हम शुरुआत करेंगे इसी में ही हम शुरुआत करेंगे। अंग्रेजों का भारतीय राजनीति में हस्तक्षेप हो रहा है और यही शुरुआत होगा अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम। तो देखते चलिए, अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम की बात शुरू होगी। 1857 का ये जो आपका स्वतंत्रता संग्राम हुआ, और उसके बाद हम यहां पर देखेंगे कि इस स्वतंत्रता संग्राम में किस स्थान से कौन-कौन नेतृत्व कर रहा है और अंग्रेजों के खिलाफ कैसे-कैसे चीजें हो रही हैं। और यही सेक्शन में हम वायसराय, गवर्नर और वायसराय का भारत में गवर्नर और गवर्नर और वायसराय का भारत में <clears throat> कार्य प्रणाली, कार्य प्रणाली, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं, खास करके हम यहीं पर बात करेंगे कैबिनेट मिशन 1946 और भारतीयों को संविधान का अधिकार। ठीक है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि इसके पहले हम लोगों को यहां पर कई चीजों को और अपडेट करना है, जैसे कांग्रेस की स्थापना, कांग्रेस की स्थापना, स्वतंत्रता आंदोलन, जितने भी मूवमेंट हुए हैं वहां से प्रश्न बहुत बनता है, तो हम लोग जितने भी रेवोल्यूशन और मूवमेंट हुए हैं उसकी बात करेंगे। यहां पर हम लोग गांधी युग की बात करेंगे, गांधी युग, नरम दल और गरम दल की बात करेंगे। देखते चलिए। उसके बाद ये सब सेक्शन आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ओके। उसके बाद आपने गांधी युग में जितने भी आंदोलन हुए हैं उन सब की बात करेंगे। और उसके बाद बेटा शुरुआत होगा आपका चौथा सेक्शन, चौथा सेक्शन वो स्वतंत्रता के बाद का इतिहास, स्वतंत्रता के बाद का इतिहास, आफ्टर फ्रीडम हिस्ट्री जो है। स्वतंत्रता के बाद के अगर इतिहास की हम आपसे बात करें तो खास करके आप देखेंगे कि 1950 में जब आपका संविधान लागू हुआ तो 1950 के समय में भारत की स्थिति, भारत की क्या है स्थिति, इस पर बेटा काम करना है, ये सेक्शन भी देखना है। उसके बाद आप यहां देखेंगे भारत में विकास के लिए, विकास हेतु पंचवर्षीय योजनाएं, ये सेक्शन भी आपका खास करके स्वतंत्रता के बाद के इतिहास को ही हाईलाइट करता है, तो ये यहां से ही हम ये चीज को अपडेट कर लेंगे। उसके बाद देखिए, उसके बाद वर्तमान में भारत की संस्कृति व आर्थिक सामाजिक स्थिति। कहने का तात्पर्य है कि चीजों को बिल्कुल मैंने शुरुआत से सभी स्टेप बाय स्टेप चीजों की चर्चा किया है, तो इसको आप फिर से एक बार देखिएगा और इसको रिवाइज करिएगा। इसको देखना है कि पढ़ना किस क्रम में है, तो आपको यहां पर पढ़ना किस क्रम में है ये ज्यादा बेटा इंपॉर्टेंस है, किस क्रम में हमें पढ़ना है। मैंने आपको बताया कि इतिहास में हमने तीन कालखंडों में बांट दिया इसको, Ancient History और मेडुअल है, मॉडर्न है और स्वतंत्रता के बाद का इतिहास है, ठीक है। अब बात आती है, अब बात आती है कि खास करके जो आप देख रहे हैं यहां स्वतंत्रता के बाद का इतिहास, तो अब हम अगर इसमें बात करें तो ये आप देख सकते हैं खास करके प्राचीन इतिहास और आपका अब प्राचीन इतिहास है तो प्राचीन इतिहास में आपका क्या क्या है, प्राचीन इतिहास में आपका क्या क्या है, वो सब चीजों को भी चर्चा आपको करनी है। आधुनिक इतिहास, तो आधुनिक इतिहास में क्या क्या है वो भी बात मैंने आपको यहां पर चर्चा किया है। प्राचीन इतिहास में क्या पढ़ना है, मेडिवल हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, आधुनिक हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, तो इन सब पे हम लोग काम यहां पर करेंगे। तो चलिए आज हम लोग खास करके आपसे ये बात करना चाहते हैं, आज हम लोग यही बात करना चाहते हैं कि भारत में खास करके अगर मेडुअल का सेक्शन उठाया जाए तो मेडुअल में हमने प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी की बात की है और ऐसे ही तुर्क जो हैं वो भारत पर आक्रमण करते हैं। कौन भारत पर आक्रमण करता है? तुर्कियों का भारत पर आक्रमण की हम बात करते हैं। चलिए आइए, तो आज का जो चैप्टर है वो खास करके आपके लिए बस यूनिक होना चाहिए। चीजों को छापने की बजाय सीखिए और हमारे साथ मैप के माध्यम से पूरी हिस्ट्री को क्रिएट करिए। तो चीजों को स्टेप बाय स्टेप सुनिएगा। खास करके आपको सिलेबस पता होना चाहिए, यूपीपीसीएस में कहां कहां से चीजें ज्यादा आ रही हैं, कौन-कौन से सेक्शन को पढ़ना है। उसके बाद, उसके बाद हम आपसे बात करना चाहते हैं, खास करके यही बात करना चाहते हैं कि मैनुअल हिस्ट्री में खास करके जो आज का ब्लॉक है, जो आज का सेशन है, ये सेशन है महमूद गजनवी से रिलेटेड। किससे रिलेटेड है? महमूद गजनवी से। तो आज हम लोग पढ़ेंगे महमूद गजनवी को। किसको पढ़ेंगे? महमूद गजनवी। ठीक है, आज महमूद गजनवी को पढ़ना है। तो आज का जो आप देख रहे हैं, आज का जो सेक्शन है वो महमूद गजनवी है। महमूद, महमूद गजनवी। ठीक है, अगर इसका टाइमिंग लिखना है तो आप देख सकते हैं 998, ठीक है, 998, ठीक ना, एडी टू 1030 एडी। ठीक है, ये इसका टाइम पीरियड है 1030। तो खास करके अगर हम इसमें बात करें तो अब देखिए, आज हमें पढ़ना है महमूद गजनवी, और महमूद गजनवी में मैं बिल्कुल बेस से शुरुआत करूंगा और कोशिश ये करूंगा कि भारत में क्या स्थिति है, भारत में यह आक्रमण करता है तो क्यों आक्रमण करता है, इसके पीछे क्या लॉजिक थी, ऐसी ढेर सारी चीज़ों को लेकर के हम आपके बीच में आज हम यहाँ चर्चा करेंगे। तो चलिए आज हम बात करते हैं महमूद गजनवी की। तो महमूद गजनवी में खास करके ध्यान देना है कि महमूद गजनवी कहाँ का है, क्या है, कैसा है, तो उस सब चीज़ पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि यहां पर जो मैं आपसे चर्चा कर रहा हूं महमूद गजनवी की, तो यहां पर यह ध्यान रखिएगा कि गजनी जैसी एक छोटी सी रियासत है, गजनी जैसी एक छोटी सी रियासत है, और यहां का शासक जो है, ये शासक है भैया अलप्तगीन। कौन है? अलप्तगीन।
कहा जाता है कि 1963 एडी में यहां पर शासक था अलप्तगीन। ठीक है, कॉन्सेप्ट समझिएगा। अब इस अलप्तगीन का एक गुलाम था, गुलाम, आपको पता है कि गुलाम को, है ना, लोग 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 क्या करते थे, व्यक्तियों को खरीद लेते थे, अपना सेवक और दास बना देते थे। स्लैब गुलामों का बड़ा चलन था। तो अलप्तगीन का एक गुलाम है और वो गुलाम कौन है, वो गुलाम याद रखिएगा, वो भैया गुलाम है सुबुक्तगीन। कौन है? सुबुक्तगीन। इतिहास में यह भी मिलता है कि यह इसका दामाद भी था। क्या था? दामाद भी था। अलप्तगीन, अलप्तगीन का गुलाम सुबुक्तगीन, और कहा जाता है कि अलप्तगीन के मृत्यु के बाद 977 में, 977 में यह सुबुक्तगीन ही सिंहासन पर बैठता है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? सुबुक्तगीन ही सिंहासन पर बैठता है। और आपको यहां यह याद रखना है कि इस सुबुक्तगीन को एक पुत्र हुआ था, वो टाइम है 1971 एडी, ठीक है, नवंबर। एक पुत्र हुआ था और इसी पुत्र का नाम इसने रख दिया था महमूद। क्या नाम रख दिया था बेटा? महमूद। तो कहने का तात्पर्य है, यहां कुछ चीजों को थोड़ा नोटिस करिएगा, ये डेट है, ये डेट है और ये डेट है। तो इतिहास में इन डेटों में उलझना नहीं है, एक ट्रिक पर काम करना है और चीजें बिल्कुल स्पष्ट हो जानी चाहिए। एक ट्रिक बेस हम यहां काम करेंगे और मुझे उम्मीद है कि आप चीजों को जरूर समझेंगे। मैंने बताया कि गजनी में कोई अलप्तगीन है, शासक बन के बैठा हुआ है और उसी का गुलाम और बाद में उसका दामाद भी हो गया, और वो दामाद था सुबुक्तगीन। सुबुक्तगीन को एक लड़का पैदा हुआ 1971 में, और यही सुबुक्तगीन का जो लड़का है महमूद, भारतीय इतिहास में आपको मैं बताना चाहता हूं, यही लड़का भारतीय इतिहास में खास करके 998 एडी में सिंहासन पर बैठता है और गजनवी की उपाधि धारण करता है। गजनवी, गजनी का है, गजनवी की उपाधि धारण करता है और यही कहलाता है महमूद, महमूद गजनवी। समझिएगा थोड़ा, महमूद गजनवी। तो मैंने आपको बताया, मैंने खास करके बेटा आपको बताया कि महमूद गजनवी ये 998, थोड़ा इसको समझिएगा कि अलप्तगीन, अलप्तगीन का गुलाम सुबुक्तगीन, सुबुक्तगीन का जो बच्चा हुआ महमूद 971 में, और यही इतिहास में महमूद गजनवी कहलाया। क्या कहलाया? महमूद गजनवी। सिंहासन पर कब बैठ रहा है? 998 में बैठ रहा है। अब देखिए इतनी चीजें क्लियर हो गई। अब यहां पर जो मैं आपसे बात करना चाहता हूं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि अब हम यहां थोड़ा ट्रिक की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? ट्रिक की बात करेंगे। और ट्रिक यही है, खास करके बेटा ट्रिक यहां पर यही है कि आपको याद रखना है कि 900, 900 के लगभग की ये घटनाएं हैं। तो आपको एक बात याद रहेगी, खास करके 900 का मतलब है कि 900 के लगभग ये लोग थे। तो ऐसे मानिए, आप थोड़ा ऐसे समझिए, मैं थोड़ा चीज़ों को ऐसे बताना चाहूँगा कि आप याद रखिए कि 977 एडी में, 1977 मतलब 977, 77 याद रखिएगा आप, 977 में सुबुक्तगीन सिंहासन पे बैठ गया था, ठीक है। और इतना याद रखिएगा, इसके सिंहासन पर बैठने से 6 वर्ष पहले, बिफोर, इसके शासक बनने के 6 वर्ष पहले, बिफोर 6 ईयर, इसके शासक बनने के बिफोर 6 ईयर आपको ध्यान रखना है कि महमूद, इसको एक पुत्र हुआ था। कौन पैदा हुआ था? महमूद पैदा हुआ था। तो हमने क्या किया, हमने देख लिया कि 6 वर्ष पहले, कब? 6 वर्ष पहले, ठीक है ना, 6 वर्ष पहले। तो इसी में हमने माइनस सिक्स कर दिया, कितना आ गया? याद रखिए 1971। ध्यान दीजिएगा, ये जो ट्रिक है एक बार दिमाग में बैठ गया तो आप हमेशा इसमें कहीं रटने की जरूरत ही नहीं है। इसके सिंहासन पर बैठते ही 977 में यह सिंहासन पर बैठा, इसके सिंहासन पर बैठने के 6 वर्ष पहले, बिफोर 6 ईयर, मतलब 977 में, 971 में, 971, 971 में इसको एक पुत्र हो चुका था। एक ही बात समझ में आई? और यही पुत्र जब 27 वर्ष का हो गया, जब 27 वर्ष का हो गया तो गजनी के सिंहासन पे बैठता है। मतलब इसी में अब 27 जोड़ देना है। कुछ समझ में आया? कहने का मतलब आपको 977 याद रखना है, उसमें फिर माइनस सिक्स करना है। क्यों? क्योंकि जो बच्चा हो रहा है इसके यहाँ 971 में हो रहा है, उसके बाद 27 वर्ष का होता है, 27 ईयर्स का होता है तो ये सिंहासन पर बैठता है भैया। तो कब बैठेगा सिंहासन पर? 998। इतनी बात आपको जरूर क्लियर हो गई होगी, मुझे उम्मीद है कि इतना कॉन्सेप्ट आपको जरूर क्लियर हो गया होगा। ओके, अच्छा, हमने आपको बताया, हमने बेटा आपको बताया कि अभी आपने देखा कि महमूद गजनवी के नाम से, गजनवी के नाम से सिंहासन पे बैठता है। अच्छा, आप थोड़ा देखिएगा आगे, सॉरी, कहने का तात्पर्य है कि ये जो महमूद है 998 एडी में आप देख रहे हो महमूद, महमूद गजनवी के नाम से, गजनवी के नाम से बेटा क्या कर रहा है, सिंहासन पे बैठ रहा है। अच्छा ठीक है, महमूद गजनवी को इसके ही एक खलीफा का नाम मिलता है, इसके एक खलीफा का नाम मिलता है अल कादिर, अल कादिर वहाबी। खास करके आपको मैं अगर बात करूं तो अल, अल कादिर बिल्लाह शब्द मिलता है, तो इसी के एक खलीफा थे, खलीफा, खलीफा नाम मिलता है अल कादिर बिल्लाह। अल कादिर बिल्लाह जो खलीफा साहब थे, इसको दो उपाधियां देते हैं। क्या देते हैं बेटा? इसको दो उपाधियां देते हैं। <clears throat> एक इसको, इसको एक उपाधि देते हैं यामीन उद्दौला, उद दौला, ठीक है। इसको कैसी उपाधि देते हैं? यामीन उद दौला। अल कादिर बिल्लाह, अल कादिर बेटा ये बिल्लाह, बिल्लाह है, बिल्लास नहीं है, ये अल कादिर बिल्लाह, अल कादिर बिल्लाह। मैं फिर से लिख दे रहा हूं, क्लियर कर लीजिए। अल कादिर, अल कादिर बिल्लाह, बिल्लाह। अल कादिर बिल्लाह ने इनको कैसी उपाधि दी? यामीन उद दौला की उपाधि दी, ठीक है। और एक उपाधि इनको दी जाती है यामीन, यामीन उद मिल्लाह, ठीक है। तो यामीन उद दौला, यामीन उद मिल्लाह जैसे शब्द इसके लिए कहे जाते हैं। और यह महमूद खास करके ध्यान रखना है कि इसने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। कौन सी उपाधि धारण की थी? सुल्तान की उपाधि धारण की थी। तो याद रखना है कि भारतीय इतिहास में अगर कोई सुल्तान का पद पहली बार धारण करता है तो वो कौन है? महमूद गजनवी है। सुल्तान की उपाधि सबसे पहले कौन धारण करता है? महमूद गजनवी धारण करता है, याद रखना है। इसी महमूद गजनवी ने खास करके याद रखना है, इसी को बुत बहासी भी बेटा कहा जाता है। बुत बहासी का मतलब है मूर्तियों का खंडन कर देने वाला। इसने जितने भी भारत पर आक्रमण किए हैं तो उसने वहां के मंदिरों को लूटा है और मूर्तियों को तोड़ देता था, तो इसे क्या कहा जाता है? बुत बहासी कहा जाता है। भारतीय इतिहास में जिहाद शब्द का जो पहला प्रयोग आया है, जिहाद जो शब्द आया है, ये जिहाद जो है एक जो धर्म, धर्म युद्ध शब्द जो यूज हुआ है जिहाद, तो ये शब्द जो है ये महमूद गजनवी ने सबसे पहले प्रयोग किया। हालांकि मुगल हिस्से में मैं आपको बताऊंगा कि जब 1527 में खानवा का युद्ध होता है तो बाबर ने भी राणा सांगा से युद्ध करते हुए जिहाद जैसे शब्द का प्रयोग किया है। तो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि खलीफा ने इसको यामिन-उद-दौला, यामिन-उद-मिल्लान या ऐसे शब्द, ऐसी उपाधियां दिया। सुल्तान की उपाधि ये पहली बार धारण करता है, तो एक प्रकार से इसका पूरा नाम सुल्तान महमूद गजनवी हो जाता है, महमूद गजनवी हो जाता है। इसका पूरा नाम सुल्तान महमूद गजनवी हो जाता है। तो बुत बहासी, बुत बहासी किसे कहा गया है? मूर्ति का खंडन करने वाला, मूर्ति खंडक, मूर्ति खंडन, ठीक है, इसे मूर्ति खंडन या मूर्ति भंजन भी कहा गया है। जिहाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग करता है, जिहाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग करता है वो है महमूद गजनवी। तो इतनी कौन, इतना बात क्लियर हुआ, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अब हम थोड़ा आगे चलते हैं। महमूद गजनवी ने बेटा, महमूद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किए। कितनी बार? महमूद, महमूद गजनवी ने भारत पर 17 आक्रमण किए। कितने आक्रमण किए? 17 बार आक्रमण किए। महमूद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किए। इतना बात ध्यान रखना है। अगर वो टाइमिंग ध्यान रखना है तो आप याद रखिएगा 1000 ईस्वी से लेकर के 1027 ईस्वी, इसने टोटल 17 बार आक्रमण किए। अच्छा, एक बात और, महमूद गजनवी के साथ तीन इतिहासकारों का नाम जोड़ करके देखा जाता है और इसको हम जरूर ध्यान रखेंगे। तो महमूद गजनवी के साथ बेटा तीन इतिहासकार थे। तो जो पहला है वो है उतवी। कौन है? उतवी। बहुत इंपॉर्टेंस है, इसको जरूर अंडरलाइन करिए, ये कई बार एग्जाम में सीधे पूछ लिया गया है। खास करके इसकी रचना, इसकी बुक आपको एक तरफ है ना बुक दे देगा और उसके अथर दे देगा और मैच कराने की बात करता है, मिलान कराने की बात करता है। तो उतवी ने लिखा तारीख ए यामिनी। उतवी ने बेटा कौन सी बुक लिखी? उतवी ने लिखा तारीख, तारीख ए यामिनी। उतवी ने लिखा तारीख ए यामिनी। उसके बाद, उसके बाद दूसरा नाम मिलता है अल बरूनी। कौन मिलता है? अल बरूनी। और अल बरूनी ने लिखा किताब उल हिंद, किताब उल हिंद, ठीक है, किताब उल हिंद अलबरूनी ने लिखा। और हम बात करते हैं, उसी में हम आगे बात करेंगे, खास करके तीसरा वो है शाहनामा। ये बुक है, ये बुक है और इसको लिखते हैं फिरदौसी साहब। कौन लिखते हैं? फिरदौसी साहब। फिरदौसी साहब ने लिखा शाहनामा। ये बुक है और ये फिरदौसी इनके साथ के एक इतिहासकार हैं। तो कहने का मतलब है उतबी, अलबरूनी और फिरदौसी ये जो हैं अलग-अलग किताबें लिखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंस है। तो आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर, हम यहाँ अगर फिर से बात करें तो फिरदौसी शब्द मिलता है, फिरदौसी शब्द मिलता है। और फिरदौसी ने क्या लिखा है? इन्होंने लिखा है भैया शाहनामा लिखा है। क्या लिखा है? शाहनामा लिखा है। तो तीन इतिहासकार उतबी, अलबरूनी और फिरदौसी। आपके एग्जाम में प्रश्न पूछता है अलबरूनी किस आक्रमणकारी के साथ भारत में आया था? तो याद रखना है वो आक्रमणकारी कौन है? महमूद गजनवी है। आप लोग मोहम्मद गोरी और पता नहीं कहां टिक मार करके आते हैं, तो खास करके ध्यान रखना है कि वो कौन है, वो है अल बरूनी। इतनी बातें क्लियर हो गई। अच्छा, अब हम देख लेते हैं कि भारत पर इसके आक्रमण। अब हम चर्चा कर लेते हैं खास करके इसके भारत पर आक्रमण। तो महमूद गजनवी के आक्रमण की हम बात करेंगे, खास करके महमूद सुल्तान, सुल्तान महमूद गजनवी, गजनवी के हम बात करेंगे आक्रमणों की। किसकी बात करेंगे बेटा? आक्रमणों की बात करेंगे। आइए, महमूद गजनवी के अगर मैं आक्रमण की बात करूं तो उसके पहले थोड़ा भारत की स्थिति देखा जाए, भारत में क्या स्थिति है। आइए, तो अगर मैं भारत की स्थिति की बात करूं तो आपको मैं बता दूं कि देखिए भारत की क्या स्थिति है उस समय। आपका भारत कुछ ऐसे है भैया, आपका भारत कुछ ऐसे है, और मैं उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ें आप बिल्कुल समझेंगे, आप इन चीज़ों पर ज़रूर ध्यान देंगे और इसको आप ज़रूर समझेंगे। तो थोड़ा चीज़ों को समझने का प्रयास करिएगा और है ना, आप थोड़ा समझिएगा और चीज़ें क्लियर होनी चाहिए।
अच्छा, अगर ये भारत है तो यहां ध्यान रखना है ये पाकिस्तान था, ये बेटा अफगानिस्तान था, यही गजनी है। क्या है? गजनी है, भारत से बाहर। ठीक है, ये अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान है और ये भारत है। बांग्लादेश है ना, ये भी पश्चिमी बंगाल, पूर्वी बांग्लादेश, ये सब भी अपडेट है। यहाँ भारत, अफगानिस्तान, भारत है और पाकिस्तान है। तो याद रखना है कि इसकी अगर मैं कहानी की बात करूं, इसकी मैं अगर कहानी की बात करूं तो खास करके यहाँ पर नॉर्थ है, यहाँ साउथ है, यहाँ वेस्ट है और यहाँ क्या है, ईस्ट है। तो यहाँ पर यही ध्यान देना है कि यहाँ का शासक उस समय महिपाल जी हैं। कौन है? महिपाल जी हैं। यहाँ पर शासक महिपाल जी हैं। और यहाँ पर जो सौराष्ट्र प्रांत है, यहाँ पर कौन सा प्रांत है बेटा? सौराष्ट्र प्रांत है। और यहाँ के शासक हैं राजा भीमदेव। कौन शासक हैं? राजा भीमदेव। और यहाँ का शासक है चंदेल वंशीय, चंदेल डायनेस्टी से बिलोंग करने वाला विद्याधर जी है। यहाँ के शासक हैं विद्याधर जी। इतनी बात समझ में आई? अच्छा हाँ, यहाँ नॉर्थ में यहाँ शासक हैं जम्मू एंड कश्मीर में दिद्दा, दिद्दा जी। ठीक है, तो इन प्रांतों में आप देख रहे हैं। और मैं एक बात और भी बता दूं आपको कि यहां यहीं पर आपका मुल्तान है। क्या है? मुल्तान है। यहां का शासक है जयपाल। यहां का शासक है बेटा जयपाल। ठीक है, यहां पर शासक है जयपाल। कहने का तात्पर्य है कि महमूद गजनवी ने अपना जो पहला आक्रमण किया था 1000 में, याद रखिएगा वो मुल्तान पर किया था। कहां किया था? मुल्तान पर किया था। इसने अपना पहला आक्रमण मुल्तान पर ही किया। और क्यों किया याद रखिएगा, इसमें कोई धन लूटने की बात या फिर धर्म के प्रचार के लिए ये भारत में घुसना नहीं था। आप ऐसे समझिए कि महमूद गजनवी के जो पिता सुबुक्तगीन थे, उन्होंने भी जयपाल के ऊपर आक्रमण किया था, मुल्तान पर आक्रमण किया था और शिकस्त खाई थी। और वो शिकस्त खाए थे। और महमूद गजनवी भी बचपन से ये सुनते हुए आया था कि पिताजी एक बार उससे परास्त हुए थे और उसने उनको बेइज्जत किया था। महमूद गजनवी जब बड़ा होता है, उसके पास पद प्रतिष्ठा और अधिकार आता है, तो उसने अपना पहला जो आक्रमण था वो एक तरह का प्रतिशोधात्मक था और उसने पहला आक्रमण मुल्तान पर किया। ठीक है, अच्छा, खास करके अगर मैं बात करूं तो महमूद गजनवी ने यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां आपका मथुरा और वृंदावन है। यहां आपका, अगर मैं कह दूं, मथुरा और वृंदावन है, यहां आपका मथुरा वृंदावन है। यहां मथुरा वृंदावन पर भी उसने आक्रमण किया था 1080 ईस्वी में। उत्तवी तारीखें यामिनी में लिखता है कि मथुरा हिंदुओं का बेतलहम है। क्या है? बेतलहम है। मथुरा हिंदुओं का बेतलहम है। मुस्लिमों का जो पवित्र स्थान होता है बेतलहम, उसकी उपमा उत्तवी ने तारीख यामिनी में मथुरा को दिया है। क्यों? क्योंकि मथुरा में हर दस कदम पे, हर आसपास मंदिर, शिवालय और है ना धार्मिक माहौल देख करके वो उपमा देता है कि यह तो हिंदुओं का बेतलहम है। समझ में आ रही बातें? बहुत सुंदर। अच्छा, कहने का तात्पर्य है कि आपने देखा कि महमूद गजनवी जो है, अब मैं ये कहना चाहता हूं महमूद गजनवी, ये बेटा महमूद गजनवी ने जो आक्रमण किया पहला, वो किया है, आप देख रहे हैं वो मुल्तान पे किया है, ठीक है। अच्छा, 1018 में उसने मथुरा पर आक्रमण किया और याद रखना है कि 1019, 1019 ईस्वी में उसने विद्याधर पर आक्रमण किया। तो याद रखना ये वही विद्याधर थे चंदेल वंशीय शासक जिसने महमूद गजनवी से को यहां से भारत से बाहर भगा दिया था। भारत में अगर उसने 17 बार आक्रमण किया तो उसको शिकस्त देने वाला अगर कोई पर्सनालिटी थी तो राजा विद्याधर जी थे। कौन थे? विद्याधर। तो याद रखना है 1019 में उसने इस, इन पर भी आक्रमण किया और शिकस्त खाया, और फिर ये अपने आक्रमणों में कभी नीचे की ओर नहीं गया, कभी साउथ इंडिया की ओर रुख नहीं किया, हमेशा ये अपनी लूट ऊपर ही करता रहा। ध्यान रखिएगा, वो आक्रमण लूट तो करता था, लेकिन अपने लोगों को जिहाद शब्द से एग्रेसिव करके उनका साथ लेकर के आक्रमण करता था, मंदिरों को, मंदिरों को लूटता था, मूर्तियों को तोड़ देता था। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि नागरकोट, गुजरात के नागरकोट के ज्वाला देवी मंदिर को उसको तोड़ता है और वहां की मूर्ति को वो तोड़ करके ले जाता है और अपने यहां गजनी में बुचरमैन कसाई को देता है मीट तोलने के लिए। महमूद गजनवी कहीं ना कहीं इतिहासकारों ने कहा है कि यह एक संकीर्ण मानसिकता का था, इसका उद्देश्य पर्टिकुलर अपने धर्म का प्रचार करना ही नहीं था, यह एक प्रकार की लूट की नीयत से भी जाया करता था।
देखिए, महमूद गजनवी का मथुरा का आक्रमण बेतलहम कहा, उसके बाद विद्याधर पर आक्रमण किया जहां पर उन्हें शिकस्त खानी पड़ी, महमूद गजनवी को शिकस्त खाना पड़ा, विद्याधर उसको भारत से बाहर कर देते हैं। अब सबसे जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो 1025, और याद रखिएगा ये महमूद गजनवी का सोलहवां आक्रमण था। कौन सा आक्रमण है? सोलहवां आक्रमण है। ये महमूद गजनवी का कौन सा आक्रमण है भैया? सोलहवां आक्रमण है। तो कहने का तात्पर्य है ये आक्रमण जो किया उसने सौराष्ट्र प्रांत पे किया। कहां किया? सौराष्ट्र प्रांत। यहां का शासक भीमदेव है। महमूद गजनवी ने कहां आक्रमण किया? सौराष्ट्र पे आक्रमण किया, ठीक है। और यहां का शासक है भीमदेव। भीमदेव कहा जाता है कि जब आक्रमण हुआ तो भीमदेव यहां से भाग करके वो पहुंच गए महिपाल के यहां। कहा जाता है कि जब उन्होंने आक्रमण किया महमूद गजनवी ने, तो शासक जो यहां के हैं राजा भीमदेव जी, वो महिपाल जी के यहां जाकर के रिफ्यूजी, शरणार्थी के रूप में शरण लेते हैं। क्या करते हैं ये वहां जाकर के महमूद गजनवी जब आक्रमण किया तो ये वहां से जाकर के महिपाल जी के यहां शरण लेते हैं। और ध्यान देने वाली बात बेटा यही है यहां पर कि सौराष्ट्र बिल्कुल खाली हो जाता है। आप ऐसे समझ सकते हैं कि जिस घर में गार्जियन ना हो और जिस राज्य का राजा ना हो, गार्जियन नहीं है, संरक्षक नहीं है, तो उसको लूटना आसान होता है। महमूद गजनवी ने भी सौराष्ट्र प्रांत को लूटा और अलबरूनी ने भी अपनी किताबों में इस बात का जिक्र किया है कि पचास हजार हिंदुओं को एक साथ मौत के घाट उतार दिया गया, मंदिर को लूटा गया। उतवी तारीखे यामिनी में लिखता है कि सात सौ ऊंटों से भर करके मणिमाणिक हीरे मोती जवाहरात हम लोग गजनी लेके गए। अफसोस बहुत सी चीजें यहीं रह गईं। क्यों? क्योंकि हमारे पास कन्वेंस नहीं था, हमारे पास ऐसी सुविधा नहीं थी कि चीजों को हम भी, है ना, और चीजों को लाद करके रख करके ले जाते। कहने का तात्पर्य है कि सौराष्ट्र प्रांत को बुरी तरह लूटा गया 1025 में, और ये महमूद गजनवी यहां से लूट करने के बाद, यहां से लूट करने के बाद यहां से चल देता है। और कहा जाता है कि सिंध के पास, कहां भैया? सिंध के पास, सिंध के पास, ध्यान रखिएगा, खास करके मैं फिर से आपको बताना चाहता हूं कि सिंध के पास, यही सिंध के पास जाटों और खोखरों ने इसका रास्ता रोका था। जाटों और खोखरों ने इसका रास्ता रोका। यह बड़े पैमाने पर संपदा लेकर के जब जा रहा था तो सिंध के पास जाटों और खोखरों ने इसका रास्ता रोका था। तो ध्यान रखिएगा, यह उनसे उलझने की बजाय शांति और सुकून से अपनी चीजों को लेकर के कहां चला गया? गजनी चला गया। लेकिन जो इसका सत्रहवां आक्रमण हुआ 1027 में, इसने जो सत्रहवां आक्रमण किया, इसने जो सत्रहवां आक्रमण किया बेटा, वो इन्हीं जाटों और खोखरों पर करता है। इन्हीं जाटों और खोखरों पर उसने सत्रहवां आक्रमण किया 1027 में। और ध्यान देने वाली बात यहां यह है कि सिंध को, सिंध पर इसने आक्रमण किया 1027 में, और यह कोई लूट या धर्म का प्रचार नहीं था। यह खास करके कैसा आक्रमण था? यह आक्रमण प्रतिशोधात्मक था। यह आक्रमण एक प्रतिशोध के तरीके से किया गया था। क्यों? क्योंकि इन्हीं लोगों ने वापस जाते समय 1025 में रास्ता रोका था। तो महमूद गजनवी उस समय तो चला गया, लेकिन फिर वापस आया और जाटों और खोखरों को पूरी तरह नस्त नाबूद कर दिया, सिंध को तहस नहस कर दिया। तो कहा जाता है कि यह सत्रह बार आक्रमण करता है और भारत को बुरी तरह क्षति पहुंचाता है। तो यहां पर याद रखने वाली बात यही है कि इसका अंतिम अभियान 1027 में था जाटों खोखरों के विरुद्ध। तो यह एक प्रतिशोधात्मक युद्ध था, प्रतिशोध के तहत इस युद्ध को लड़ा गया। अच्छा, सौराष्ट्र लूट के नियत से लड़ा गया युद्ध था। यहां के आक्रमण में पचास हजार हिंदुओं का कत्लेआम किया गया। तो कहने का मतलब है चीजों को बिल्कुल डायग्राम के माध्यम से चीजों की प्रैक्टिस करिएगा, एक एक चीजें आपको जरूर समझ में आएंगी। अगर मैं आपसे बात करूं तो one thousand, one thousand twenty seven में आप देख रहे हैं कि महमूद गजनवी किस प्रकार से सिंध पर आक्रमण करता है, जाटों खोखरों को बिल्कुल नस्त नाबूद कर देता है। और यह कहा जाता है कि इन आक्रमणों में इतना घायल हो चुका था कि यह वापस गजनी आता है और यहां गजनी में 1030 ईस्वी 1030 में इसकी मृत्यु हो जाती है। क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। तो कहने का मतलब है कि इन सब टॉपिक को ऐसे ही सही से प्रैक्टिस करिएगा। मुझे उम्मीद है कि आपको चीज़ें ज़रूर समझ में आई होंगी। चीज़ों को बिल्कुल अंडरलाइन करते हुए स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझिएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, हम फिर जल्दी ही मिलते हैं अगले सेक्शन को लेकर के, खास करके मोहम्मद गोरी को लेकर के मिलते हैं और उसके तीन गुलामों को लेकर के मिलते हैं, नासरुद्दीन कुबाचा, ताजुद्दीन यल्दौज और कुतुबुद्दीन ऐबक। तो आगे की जो बातें हैं हम अगली क्लास में करते हैं। तब तक के लिए सभी को गुड डे, सबा खैर, धन्यवाद।